देखिए, बंगाल में सारा व्यवस्था असंवैधानिक कामों में पूरा लग चुकी है। ना वहाँ की सरकार राज्यपाल के आदेश को कोई सम्मान करते हैं, हाईकोर्ट के आदेश को सम्मान करते हैं, सेंट्रल एजेंसीज रहनी चाहिए, हाईकोर्ट की ऑर्डर रहा। ये सारे प्रिकॉशंस के बावजूद जब जमीनी स्तर पर जब स्थानीय पुलिस और प्रशासन खुद ही पार्शियल हो जाए और बायस्ड हो जाए और राजनीतिक दृष्टि से काम करे, ये तो संवैधानिक व्यवस्था इसको नहीं कहा जाता है। और विशेष करके डेमोक्रेसी में हिंसा की कोई स्थान नहीं है, लेकिन वहाँ की स्थानीय सरकार जनाधार खो चुकी है, उसकी भय से वो हिंसक प्रवृत्ति अपना रहे हैं। कई प्रकार की अव्यवस्था इन दिनों में आई है। सारे भारत सरकार के संसाधनों को गलत तरीके से उनकी हाथ में वितरण है, जिसलिए दो दिन पहले भारत सरकार ने एक गंभीर विषय के ऊपर संज्ञान लिया है। मध्याह्न भोजन प्रधानमंत्री पोषण योजना की पैसे को ये चुनावी पैसा करके बांट देते हैं वोटर्स को, इससे तो प्रमाण है। और वहाँ की जब सारा चीज़ दर्शाया गया कोई उत्तर नहीं है। बंगाल में संवैधानिक व्यवस्था टूट चुकी है। बंगाल में फिर मैं कहूँ कि बंगाल में एक काला और खूनी शासन व्यवस्था चल रही है।